इन दौर जुले के देपालपूर समिपस्त ग्राम मुंडला कमला सीमा शेत्र में यूवक का शफ पुलिया के नीचे मिला है जहां शफ पड़ा हुआ था उसके आसपास खून बिखरा हुआ था पुलिस को हत्या क्या शंका है? एफसल के अधिकारियों और पोस्ट मॉटम परिक्षन रिपोर्ट के बाद ही खुलासा किया जाएगा देपालपूर स्जी ओपी आशुतोष मिश्रा ने बताया कि बुदवार सुबह सूचना मिली थी जहां उन्होंने पानी से शफ को बाहर निकाल कर परिक्षन किया और घटनास तल के आसपास जाकर साक्ष को जुटाया है आसपास के ग्राम के छोकिदारों को बुल्वा कर सब को बाहर निकाला गया जिसमें शफकी शनाक्त शाहिद अली पिता मुहम्मद अली उम्र 27 वर्ष निवासी मुडला कमला के रोप में हुई है अंधे कतल के मामले में देपालपूर पुलिस कई बिंदूओं पर जाच कर रही है प्रत्यक्ष दर्शियों ने बताया है कि मरतक यूबक के सर के पीछ चोड दिखाई दे रही थी वही नाक और कान से खून बह रहा था दाहिना हाथ तूटा हुआ नजर आ रहा था चपल भी पुलिया पर अलग-अलग पड़ी हुई थी नहर में बबूल के पेड़ का चार फिट का डंडा तैर रहा था नहर के किनारे देशी शराब की खाली बोतल और नमकीन के पाउज भी मौजूद थे पुलिया के किनारे जगए-जगए खून ही खून दिखाई दे रहा था दिखाना एक में बनेरिया और मौड़ा के पास जो नहर है खेतों के किनारे गाउं से बाहर है यहां एक डेड बॉडी पड़ी हुई है तो डेड बॉडी मिली है पानी में डूगी हुई है अभी इसको एफसल से निरिक्षण करवा लिया है और इसको निकलवा के देख रहे हैं तो यह मौड़ा के निवासी शाहिद अली इनका नाम मालूम चला है मौड़क का और इसका डेड बॉडी का पोस्ट माटम कराया जाएगा इंस्पेक्शन तो प्राडम भिक कर लिया है इसके बाद पोस्ट माटम रिपोर्ट के बाद ही आगे क्या कारवाई होती है पुलिस ने जाँच में ले लिया है जाँच शुरू कर दी है मर्क जाँच में आगे बेचना इसकी करेंगे अभी इस पर कुछ भी कहना जल्द बाजी होगी अभी इसका एफसल के परिक्शन के बाद और पोस्ट माटम के बाद और बारी की से जब इसका इन्वेस्टिकेशन होगा तब ही कुछ कह सकते हैं पनी में हैं तो कुछ भी कहां नहीं जाए